नमस्कार संस्कृत के प्रिविद्यारतियों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैगनेट ब्रेंस हिंदी मेडिया पर मैं पंकस्तिवारी जैसा कि मैं आपसे वादा किया था कि मैं बहुत जल्ब अभ्यासकार के बाद आपके लिए ऐसे प्रश्णों का संग्रह करके होता है तो ऐसे प्रश्णों के लिए प्रतिक चैप्टर से हम लोग लाते हैं क्या मल्टीपल चॉइस कुश्चन तो आज हम लोग इस पार्ट से भी कुछ मल्टीपल चॉइस कुश्चन करेंगे आप लोग तयार हैं और यदि तयार हैं तो जल्दी से जल्दी मुझे कमें सेक्षन में दीजिएगा वीडियो को लाइक करिएगा और हाँ जो नए हैं वो जब सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेगे मैं आपको एक बात और बता दू कि मैगनेट ग्रेंस के द्वारा कप्छा छटवी से लेकर के बारहमी तक के हिंदी मीडियम और इंग्लेस मी कीजिएगा लिंक इंडिस्क्रिप्शन वॉक्स में आप जाएंगे तो इनोट्स और इबुक्स की संपुर्ण जानकारी वहां से प्राप्त हो जाएगी ध्यान रखिएगा आज हम लोग चल रहे हैं अपनी क्लास पर कच्छा साथ भी संस्क्रिट स्वाब लंब नम तृति आगे बढ़ेंगे यहां से पहला प्रशन हमारा दिया हुआ है पहले प्रशन में क्या है ध्यान से देखना है पहले प्रशन में क्या है गवाक्षा क्या दिया है गवाक्षा को अर्था गवाक्षा सब्द का अर्थ क्या है मैंने आप लोगों को बताया था गवाक्षा में आर्थ क्या है जल्दी से बताईए गवाक्षा का आर्थ क्या है उसके 18 कमरे थे और उसमें 50 खिड़कियां थे तो गवाक्षा सब्द को हिंदी में खिड़कियां कहते हैं ठीक या जरोखा तो ऐसा यहां पर देखें कुछ आपको मिल रहा है क्या दरवाजे अलमारी खिड़ सब्दकियां कमरा जल्दी से बताईए गवाक्षा को हम लोग क्या कहते हैं जल्दी से आप लोग ऑप्शन में जल्दी से मुझे दीजिएगा एं वन टू-तू-त्री-फॉर के रूप में आप लोग दे सकते हैं और या फिर काखा गागा आवी सीडी ऐसे भी आप दे सकते हैं आंसर में अर्थार्त गवाक्षा को क्या कहते हैं फिर इसके बाद प्रशन क्रमां के फॉस्ट के बाद हम लोग सेकेंड पर चलेंगे दूसरे नंबर का प्रश्ण दीया हुआ है माशाह भवन्ती माशाह भवन्ती मास होते हैं कितने होते हैं एक साल में कितने महीने होते हैं बताएंगे एक साल में महीने कितने होते हैं मैं तो नहीं बताने वाला आप बताएंगे एक साल में कितने महीने होते हैं 11 होते हैं क्या 12 द्वादस बारह होते हैं क्या त्रयोदस तेरह होते हैं क्या चतुर्दस या चौदह होते हैं आपके द्वारा एक साल में कितने महिने होते हैं जल्दी से जल्दी मुझे अंसर दीजिएगा एक साल में कितने महिने होते हैं तो द्वादस मासाह मने महिने भवन्ती मने होते है हैं एक साल में कितने महिने होते हैं 12 महिने होते हैं प्रश्ण क्रिमांत तीसरा तीसरे नंबर का कॉस्चन आप ध्यान से देखना तीसरे नंबर का प्रश्ण हमारा क्या कहता है ठीक है तीसरे कि प्रश्ट में आपको लिखा हुगा है एकस्मिन मासे कती दिनानी भवंती एकस्मिन मतलब एक मासे मतलब महिने में कती माने कितने दिनानी माने दिन भवंती माने होते हैं एक महिने में कितने दिन होते हैं एक महिने में कितने दिन होते हैं जल्दी से बताइए एक महिने में कितने दिन होते हैं तो विंसती 20 होते हैं क्या पंच विंसती 25 होते हैं क्या नाव विंसती 29 होते हैं 30 होते हैं देखिए एक महिने में 30 दिन होते हैं और एक लीप वर्स आता है फरवरी का महिना चार साल के बाद उसमें 29 दिन भी होते हैं लेकिन आपको साधारण एक महिना कितने दिन का होता है 30 दिन का और फरवरी को छोड़ करके फरवरी हमारी 28 दिन की होती है ठीक है और कुछ महीने 31 दिन के होते हैं तो एक महीने में कितने दिन होते हैं 30 दिन होते हैं आगे बढ़ें प्रश्ण किर्मांग 3 के बाद हम लोग चलेंगे प्रश्ण किर्मांग प्रश्य क्रमांग 4 हमारा क्या कहता है औहरनिशम को अर्थ निशं को मताइए अहर निशंग का अर्थ क्या है बताएगा कोई हर निशंग का मतलब होता है दिन रात हर रोज कभी कभी हर रोज कभी कभी दिन रात अभी बताइए कौन सा अर्थ हो जाएगा अहर निशम का दिन और रात इसमें भी हमारा द्वन्द समास है कौन सा समास है द्वन्द समास ध्यान रखना अहर निशम को अर्था है अहर निशम का क्या अर्थ है तो दिन रात इसका अर्थ हो जाएग प्रश्ने क्रमांग चार के बाद आगे बढ़ेंगे प्रश्ने क्रमांग पाँच पर प्रश्ने क्रमांग पाँच हमारा क्या कहता है त्यान से देखना है स्रीकंठस्यों पिता की दृशा आसीतों स्रीकंठ के पिता किस प्रकार की थे बताईए सिरी कंट के पिता के पास बहुत शाया क्या था माल रुपिया पैशा सम्रिध्य थे कैसे थे धनवान थे सम्रिध्य थे सारी सुख सुभधाय थी तो निर्धन थे क्या निर्धन माने जिसके पास धन नहीं होता वो निर्धन कहलाता है संब्रिद्ध शंब्रिद्ध का मतलब जिसके पास सब कुछ हो वो संब्रिद्ध है कृष्षिकाह माने किसान और बल्वान जिसके पास ताकत होती है वो बल्वान होता है तो स्रीकंठ के पिता के पास क्या था शब कुछ था इसलिए इसका अर्थ होगा सम्रिध्धा अंसर क्या होगा इसका सम्रिध्ध स्री कंथ के पिता किस प्रकार के थे तो सम्रिध्ध थे अगे चले शीरी कंढ़ से पिता की दिर्शाहा प्रश्ने किर्मांग्चे प्रकोष्ठ थेसु को अर्था प्रकोष्ठ थेसु मतलब जानते हो जल्दी से बताओ प्रकोष्ठ थेसु प्रकोष्ठ थेसु का मतलब होता है कमरे प्रकोष्ठ बनाना कमरे बताइए जल्दी से घरों में दीवाली में उद् क्या होगा प्रकोष्ठेसू मतलब उसके कमरों में क्या थी पचास खड़किया थी क्या थी पचास खड़किया थी ध्यान रखना इसलिए प्रकोष्ठेसू का मतलब क्या हो जाएगा कमरों में कमरों में आगे बढ़ें प्रश्ने क्रमांग 6 के बार प्रश्ण क्रिमांग साथ चलिए लिखा है फरवरी मासे फरवरी मासे मतलब फरवरी महिने में सामान्य तहा अर्थार्थ फरवरी के महिने में सामान्य तहा साधारण कालीस्थान दिनानी भवंती कितने दिन होते हैं फरवरी महीने में सामान तहा साधारण रूप से 28 दिन होते हैं चार साल के बाद 29 दिन होते हैं अश्टादस 18 है अश्टादस का मतलब 18 है नवदस का मतलब 19 विनसती का मतलब 20 अश्टाविनसती का मतलब 28 जल्दी से बताये अंसर क्या होगा फर्वरी महिने में कितने दिन होते हैं अश्टाविनसती 28 दिन होते हैं फरवरी महीने में कितने दिन होते हैं 28 दिन होते हैं अर्थार्थ इसका चौथे नंबर का उप्शन सही होगा ठीक है आगे बढ़ों प्रश्ण क्रमांग 7 के बाद प्रश्ण क्रमांग 8 पर चलेगे प्रश्ण क्रमां काम करने वाला कर्म कराह का मतलब क्या अर्थ है वो पूछ रहा है कर्म कराह का मतलब क्या है सेवा को माले को कार्य या दिन जल्दी से बताएं क्या है इसका अर्थ क्या है कर्म कराह का मतलब होता है सेवा को काम करने वाले कर्मकराह का बतला सेवक प्रश्निक्रमांक नौ पर चलेंगे कुत्र कोपी कर्मकराह नासीत कुत्र माने कहां कोपी माने कोई भी कहां पर कोई भी काम करने वाला नहीं था कहां पर कोई भी काम करने वाला नहीं था ग्रहे नगरे ग्रामे उद्ध्याने बताईए कहां पर नहीं था तो क्रश्नमूर्ती के ग्रहे माने घर में क्रश्नमूर्ती के घर में आप सोचोगे कि ये ग्रहे सब्द आया है तो घर जो होता है वो छोटा होता है भवन जो होता है वो बड़ा होता है ठीक है ना भवन होता है जैसे महल कोई कह दे माने के चलिए एक छोटा सा ऐसा घर बना हुआ है ठीक ऐसा छोटा सा एक घर बना हुआ है और आप सोचों आप कहो कि ये बहुत बड़ा भावन बना है तो आप ये सब्द गलत प्रियोग कर रहे हो ठीक है ना आप इसको कहेंगे घर चोटा सा घर ठीक और अगर बहुत बड़ा घर बना हुआ है तो और बहुत सारे उसमें नौकर चाकर हैं तो फिर आप इसको क्या कहेंगे बहुत बड़ा भवन कहेंगे की नहीं कहेंगे तो इतना अंतर होता है घर में और भवन में समझ भे आ गया प्रश्ने किर्मांक 9 के बाद 10 पर चलेगे प्रश्ने किर्मांक 10 हमारा क्या कहता है कृष्नमूर्ती क्या कहता है मामापी माने मेरे भी खलीस्थान करमकरासंती कितने काम करने वाले हैं तो कृश्यन मूर्थी ने कहा था कि मेरे पास भी अश्टव आठ कर्म करने वाले हैं. बोला था ना? तो यहांपर आपका अंसर क्या हो जाएगा? अश्टव. ठेक? कृश्यन मूर्थी के घर पर भी कितने काम करने वाले थे? आठ प्रश्ण किर्मायम के ग्यारह के बाद हम लोग चलेंगे वो सॉरी दस के बाद ग्यारह नंबर पर चलेंगे कस्य वास ग्रीहम आडंबर विहीना साधराणचा आसी किसका निवास घर वास ग्रहम का मतलब निवास घर किसका जो घर था किसका घर आडंबर भीहीन था अर था जिसमें कोई दिखावा नहीं था जिसमें कुछ भी नहीं था साधारण था और साधारण आशीत माने था किसका घर था ऐसा जो बिलकुर साधारण था और उसके अहां कोई भी दिखावा नहीं था ना नौकर थे ना गाड़ी थे ना पंखे थे ना जादा ठीक है ना ना बहुत बड़ा खंभे थे बहुत बड़े-बड़े किसके घर में स्रीकंठ के कृष्णमूर्थी के सम्रिध् धना शनिर्धन के बताइए कृष्णमूर्थी के घर पर ना तो आडंबर था और ना कुछ था बिलकुछ साधारण घर था किसका घर कृष्णमूर्थी है कृष्णमूर्थी का घर 11 के बाद 12 नंबर के प्रश्ण पर चलेंगे 12 नंबर का प्रश्ण क्या कहता है कृष्ण मूर्थे माता पिता कस्य आतिध्यम अकुर्वन कृष्ण मूर्थी के माता और पिता किसके स्वागत करते हैं जल्दी से बताएं कृष्ण मूर्थी के माता पिता किसका स्वागत करते हैं उसके दोस्त किसका किसका स्वागत करते हैं 12 नंबर के बाद हम लोग चलेंगे 13 नंबर की प्रश्ण पर 13 नंबर का प्रश्ण क्या कै तो आप लोग कमेंट में दे रहे हो ना जल्दी से और दोस्तों से बी पोछ लो ना जल्दी से शेयर करके उनसे भी पूछो सेयर करते जाओं उनसे पूछो कि जर्या इसका अंसर तो बताओ ठिक है तो यहां देखें तेरे नमबर का प्रश्ण कस्य भवने किसके भवन में सर्व विधानी माने सब प्रकार की सुख साधनान इमाने सुख साधन आसन मतलब थे किसके घर पर सब प्रकार के सुखसाधन थे किसके घर पर थे तो स्रीकंठ के घर पर सब प्रकार के सुखसाधन थे स्रीकंठस्यो स्रीकंठ के घर पर सब प्रकार के सुख साधन थे ठीक है आगे वढ़ हूँ चलिए इसके बाद प्रश्ण क्रमांग 13 के बाद हम लोग चलेंगे प्रश्ण क्रमांग 14 पर चौदै नंबर का प्रश्ण देखेंगे लिखा हुआ है शर्वदा कुतरशुखम हमेसा कहा पर सुख मिलता है जो बेक्ती अपना कार श्वयम करता है उसको हमेशा सुख मिलता है जो व्यक्ति हमेशा अपने कारे को करता है उसको क्या मिलता है सुख मिलता है तो स्वाव लंबने क्या बनता है स्वाव लंबने किस पर मिलता है स्वाव लंबने ध्यान रखना किसको सुख मिलता है स्वाव लंबने जो स्वाव लंबी व्यक्ति होता है उसको हमेशा हमेशा स मिलता है ठेक अत्म निर्भर अपने कार को स्वैम करने वाला व्यक्ति स्वावलंबी कहलाता है ठेक प्रश्ण क्रमांग 14 के बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे 15 नंबर पर 15 नंबर का प्रश्ण हमारा क्या कहता है कस्यों अश्ट कर्म कराह संती किसके आठ सेवक थे किसके आठ सेवक हैं थे नहीं संती मतलब हैं ठेक किसके आठ सेवक हैं काम करने वाले कृष्ण मूर्ती के आठ सेवक हैं कौन कौन पैर हाथ आख कान किसके हैं कृष्ण मूर्ती किसके हैं कृष्ण मूर्ते हैं उसके घर पर नहीं हैं वो तो उसके साथ में ही रहते हैं इसलि कृष्ण मूर्ती के आठ काम करने वाले हैं उसके घर पर होते अगर तो ये वाला उपसन आ जाता ठीक है चलिए प्रश्ण क्रिमांक 15 के बाद हम लोग चलेंगे 16 नंबर पर 16 नंबर का प्रश्ण हमारा क्या कहता है लिखा हुआ है 11 बज करके 30 मिनेट क्या लिखा हुआ है 11 बज करके 30 मिनेट बता चाइसी बनीत आपके एक गड़ी ये लिखा हुआ है 12 यह लिखा हुआ है है यहां होगा तीन और यहां होगा नो यहां एक यहां दो यहां चार यहां पाँच यहां साथ यहां आठ यहां दस यहां ग्यारा ऐसे चलती है ना हमारी घड़ी ठीक एक हमारी बड़ी सुई रहती है एक हमारी छोटी रहती है ठीक और एक हमारा क्या रहता है काटा रहता है सिकंड वाला क्या रहता है सिकंड वाला रहता है काटा ऐसे रहता है ना सिकंड वाला एक सिकंड वाला हमारा क्या रहता है काटा रहता है ठीक अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जो ऐसा लिखा हुआ है कि जैसे तीन बजा हुआ है बारा बजा हुआ है और ये आपका नो बजा हुआ है और ये छे बजा हुआ है ठीक जब ये अभी छोटी वाली सुई एक पर है और बड़ी वाली सुई हमारी कहा है बारा पर तो पूरा का पूरा बारा एक बज गया है पूरा का पूरा एक बज़ गया है लेकिन यही बड़ी वाली सुई अगर हमारी छे पर आ जाए तो फिर हम क्या कहेंगे तब हम क्या कहेंगे सार्ध क्या कहेंगे सार्ध एक बादनम सार्ध एक बादनम ठीक है तो इसको जब 6 पर आती है सुई तो इसको बोलते हैं सार्ध सार्ध हो ठीक है ना हमेशा जोड़ना है जब साड़े बज़े हो यसे साड़े 5, साड़े 4, साड़े 3 बज़े हो तो आपको हमेशा जोड़ना है सार्द त्री बादने सार्द चतर बादने सार्द पंच बादने सार्द एक आदस बादने ऐसा करना है लेकिन यदि यही बड़ी सुई तीन पर हो तो आपको जोड़ना है सपाद जैसे आपके तीन बच करके 15 मिनिट लिखे हुए हैं तो आप कहोगे सपाद त्री वादने तीन बज करके पंद्रह मिने ठीक है और यहां पर लिखे हुए अगर वही बड़ी सुई आपकी नौ पर पहुंच जाए तो यहां कहते हैं पादौन क्या कहते हैं पादौन तो इसको कहेंगे हम जैसे नौ बजने दस बजने में आपका पंद्रह ऍसिधा मिनट वाकई है तो आप कहोगे पादौन दस बातनम क्या कहोगे पादौन दस बातना समझ में आ गएा उर यहां तो आपका पूर्ण सीधा बातनम होता हैं कि तो इन तीन चीजाओं को आपको याद रखना है तो यहां और यह बड़ी वाली सुई आपकी आ जाएगी छह पर और यह देखो यह आ गई है बड़ी वाली सुई और यह आपका यहां आ रहा है क्या यह आपका second वाला काटा यहां आगया यह second वाला काटा है अब यह बच चुका है आपके घड़ी में बच गए है ना यह घड़ी में आपके बच चुके है बतलब जो यहाँ पर लिखे हुए तो आप मैंने आपसे कहा था ना कि बड़ी वाली सुई अगर 6 पर है तो क्या लिखेंगे सार्ध क्या लिखेंगे सार्ध और कितने हैं ग्यारा तो आपको कुछ नहीं करना है यहां पर एकादस लिख देना है सार्ध एकादस लिख दिया सार्ध एकादस तो यहां पर कहीं लिखा हुआ है सार्ध द्वादनम सार्ध एकादस बादनम और सार्ध एकाद बादनम सार्द एकादस बादनम या साधाइक बादस बादनम या इन मैसे कोई नहीं अब आप देख लिजिए सार्द एकादस बादनम तो तीसरे नम्मर का ऑप्सन राइट हो जाएगा इसमें लिखा है ना सार्द एकादस बादनम या आप ऐसे लिख सकते हैं साधाइक यह थोड़ा संधी से जोड़ दिया गया है लेकिन आप ऐसे लिख दोगे तो भी आपका चल जाएगा समझ में आ गया ना सारधाई कई कादश वाधनम बिल्कुल ऐसे आपको आपको टाइम बहुत कई बार पूछा जाएगा तो इनको आपको सबको क्या करना है सॉल्व करना है और तभी आप इनको क्या है परिच्छा में भी कर पाओगे चलिए इसका अंसर आपने देख लिया आपका अंसर क्या हो जाएगा यहां गा नंबर का किस किस ने अंसर को सही किया इसके बाद प्रश्न क्रिमांक हमारा सत्रह नंबर का होगा इसमें लिखा है क्या बजा हुआ है चार बजा हुआ है चलो भया अब फिर से आप घड़ी के पास चलना है तो मैं दुबारा तो बनाओंगा नहीं मैंने फिर से वही कर लिया है चलिए यह आ गया है बश आपके लिए इतनी जरूरत थी तो आप इसको देख लीजिए यह आपकी घड़ी आ गई ना अब यह घड़ी आ गई है अब आपको यहां से यह दुबारा से मैंने आपको वही घड़ी दिखा दी है यहां पर लिखा हुआ है चार लिखा है कि नहीं अब यहां से आप जब इसको चार बजाओगे तो यह देखिए यह छोटी वाली चार के पास जाएगी जाएगी की नी जाएगी और ये बड़ी वाली सुई आपकी कहा जाएगी बड़ी वाली सुई बारा के पास जाएगी जाएगी तभी तो आप चार बजाओगे और ये जो आपका सेकेंड वाला काटा है इसको भी तो आपको सेटल करना पड़ेगा कहा क करोगे लेकिन वह तो दिखेगा ही नहीं के दो यह रहेगा आपका शेकेंड वाला और यहीं रहेगा आपका बड़ा वाला मतलब आपको देखना नहीं है बिलकुल देखना है इसी वे छिप गया है तभी तो चार बजी कहलाएंगे एक भी सेकेंड आगे पीछे नहीं दो को यहां चार बजा हुगा है एक भी मिनिट नहीं है ना चलिए अब यहां पर सीधे सीधे आप करोगे तो चत्वारी बादनम होगा के चतुर बादनम होगा ठीट और के इनमें से कोई नहीं बताईए जल्दी से यह चरतु बादनम लिखा है यह चतुर बादनम लिखा है यह चत्वारी बादनम लिखा है कौन सा सही होगा तो देखो ये चर्टू बादनम तो होता नहीं है तो ये तो कट जाएगा ये भी कट जाएगा तो आपके पास 50-50 लाइफ लाइफ लाइन बची हुई है कौन बनेगा करोड़ पती में मिलती है ना तो दो आपके पास है अब द तो ये आपका तुस्तिबल नंबर दोशुकाल चांगा गलत हो जाएगा न यह आपका मपूंसा का है चत्वारी जब संख्याओं में लिखते हैं तब आपको चत्वारी लिखना जरूरत पर ठेक है नहीं सिधे-सिधे चतुह लिखते हैं कैसे लिखते हैं चतुह here आप ही लिखते हैं चतु हू बादळभ डिनम्द ऐसे लिख देते हैं अब यहां पर तो आप कहोंगे कि तो क्यों रखे लिख दिया तो आपको बता दो यह जो रा की रकार लगीया उप़र यह भी शरगी की कारण ही आई है यहां पर रा आ जाता है लेकिंगे जब इसको जोड़ते हैं तो ये राह हमारा उपर चला जाता है अब इसको जोड़ोगे तो देखना वैसे भी बन जाएगा बिल्कुल बना की नहीं बना देखो जोड़ दिया मैंने जोड़ा बना की नहीं बना तब देखिये साधार Wand the अगर हम कोई भी चीज दिखते हैं हर चीज का एक कुछ ना कुछ तरीका होता है ठीक अगर हम लोग सीखेंगे तो बनेगा अभी हमारी सीखने की क्या है अभी हम सीख सकते हैं और आप नाइट टेंथ में पहुंचोगे फिर आपका मन बटकने लगेगा फिर आप सीख नहीं वाले थे एक हमने बताया है साड़े-bye beta बजिवाला और एक बताया है आपको चार बजने वालना इसके बाद अगर कोई हो फिर बाद में इसको हम मिटाएंगे पहले दिख लोए अगर कोई question अगर और होगा हां बिल्कुल है तीन बजने वाला आगया है तो फिर से हमें घड़ी में तीन बजाना पुड़ेगा तीन कैसे बजाएंगे कुछ नहीं करना है बस इस वाले काटे को चार से उठा करके तीन पर रख देना है बज गया थीन बताईए बजा की नहीं बजा अब तीन बज गया है तो आपको क्या करना है आप सोछोगे की सरmee पर नव पर आता है तो इसको लिखना है क्या तो बिलकूल नहीं लिखना है मैंने केवल बड़े काटे के लिए बताया है कि अगर बड़ा काटा 3 पर आता है तब सपाद लिखना है बड़ा काटा 6 पर आता है तब सार्द लिखना है और बड़ा काटा 9 पर आता है तब पादोन लिखना है ठीक है और जब पूरा यहीं पर बड़ा काटा छोटा काटा से 12 वजह होगे तब आपको कुछ नहीं लिखना है सीधे-सीधे संख्या लिखना हैं दोधस भाध नम्स हैं समझ में आ गया अब यहां पर देखें तीन लिखा हुआ और तीन आपको यहां पर गड़ीमें से कोई नहीं तो आपको मैं बता दू कि जो देखिए संख्याओं की मैंने अभी बताया ना इसके पहले मैं की एक दो तीन चार चार तक की संख्याओं के चलते हैं रूप क्या चलते हैं रूप एक बचन दुई बचन बहु बचन मैं ठीक जैसे मानके चलिए आपको किसी के की है उन गिंति करना तो ए कहा करना ठड़ेगा आ ऐसे आपको वहाँ पर क्या करना पड़ेगा सूचित करना पड़ेगा तो यहांपर भी समय सुचक है तो तुन तैंब इया था ना कि आ organized जैसे वहांपर चतुबा ना ना नाती सिझान आ गया तो तो सीदे सीकन शव वादनम पंच बादनम सष्टवादनम् सप्त आश्ट वादनम् बादनम् दस बादनम् एका दस बादनम् together researchilton 11 यह क् traitि यह कौन सी रेल की घडरी बजा देती है वाज़ाती है ना willingness चलती है त्रयों दस बादनम, चतुर चतुर दस बादनम, पंच दस बादनम, सष्ट दस बादनम, सप्त दस बादनम, श्ट दस बादनम, एकोन विनसति बादनम, विनसति बादनम, द्वा विनसति बादनम, त्रियों विनसति बादनम, चतुर विनसति बादनम, चोविस बजते हैं वही आए बश्ते हैं कि नहीं रेल की घड़ी में बश्ते हैं ठीक लेकर लोग टिवल बारा हम लोग कितना हैं बारा बजे वाली घड़ी देखते देखते हैं चलि जैसे मान के चलिए आपके में 20 बज गए बिनसती बादनम लिखा हुए है तो मतलब 8 बजे हुए है बारा के बाद जितनी संख्या ज्यादा होगी उतने ही बजे बाने जाएगे बारा में आठ जोड़ोगे तो बिनसती बादनम मतलब 8 बच चुके है ठीक है न समझ में आ गया आगे बढ़ें अगला कॉस्चन भी है क्या समझ सूचक बाला अगर है तो आप बताएं है क्या तो चलो फिर आगे देखते हैं अगर होगा तो मैं आपको बताऊंगा बिलकुल है अगला कॉस्चन है मतलब इस घड़ी की सामत नहीं आ रही है साफ होने की ठीक है घड़ी जाने का नाम ही नहीं ले रही है ठीक चलो घड़ी नहीं जा रही है कोई बात ने अब आप तो बस देखलो कि यह बड़े वाले कांटे को यहां से खिसका करके आपको six पर ले आन करना पड़ेगा है ना थोड़ा पतला होता है ना सेकेंड बाला काटा जल्दी जल्दी भी चलता है वो चलिए अब यहां पर आपके बच चुके हैं साड़े साथ बच चुके हैं ना साड़े साथ बच चुके हैं ध्यान रख ले ना साड़े साथ बच चुके हैं साड़े साथ साड़े साथ साड़े साथ तो आप बताओगे अब मैंने तीन क्वेस्चन आपको बता है एक साथ को कहते हैं सब्त बादनम साथ को कहते हैं हम सब्त लिखा हुआ है सब्त अब इसमें आप क्या जोड़ोगे जल्दी से बताइए क्या जोड़ेंगे आप इसमें सब्त में क्या जोड़ोगे अर्ध सब्त बादनम सार्ध सब्त बादन सार्ध सब्त बादनम या इन मैंसे कोई नहीं कौनसा अंसर आपके द्वारा होगा बताएंगे क्या जल्दी से बताएंगे क्या कौनसा होगा अंसर दीजिए जलदी से चलो अब अंसर आपको कुछ नहीं देना है आपका तीसरे नंबर का अंसर बिलकुर राइट हो जाएका तीसरे नंबर का अंसर आपका राइट हो जाएगा ठीक है आपको समझ में आगया होगा मेरा मतलब था कि आपको QUESTION बनने चाहिए ठीक बस बच करके 30 मिनेट तो यहां पर क्या करेंगे आप एक को उठा छोटे वाले काटे को उठाएंगे यहां लिख देंगे बश यह बच चुका है क्या बच चुका है डेड़ बच चुका है अब शेकेंड वाला काटा आपका कहां आएगा शिक्स के पास आएगा ना डेड़ बचा हुआ है चलिए डेड़ बचा हुआ है अब डेड़ को फिर से आप कैसे कहेंगे तो इसमें भी आपको सार्द जोड़ना है तो यहां पर आपको क्या कर देना है एक क्या करना है एक जोड़ दिया अब आप क्या जोड़ेंगे सार्द आईक बादनम सार्द एक बादनम या सार्द आईक बादनम या सार्द कवाक बादनम इनमे से कोई नहीं और सन कौन सा आपके द्वारा सही होगा आपको यहां पर सुनस्चित करना है जल्दी से जल्दी आप लोग ब फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं इसका अंसर आप लोगों ने देख लिया है दूसरी नंबर का अंसर आपका इसमें भी सही हो जाएगा दूसरी नंबर का अंसर देखिएगा देखिए बहुत सारी चीज़ें ऐसी होते हैं कि जब हम लोगों को करनी होती हैं और हम लोग देख चलिए आज की क्लास हमारी यहीं तक मतलब हम लोगों ने मल्टीपल चॉइस क्वेस्टन कर लिए हैं mcqs किस चैप्टर के किसे चैप्टर के स्वाब लंब नम स्वाब लंबी वनने का पूरा पूरा स्रे आपको जाता है भाईया आप लोगर अपना कार स्वाइम कर व्हूरा पूरइ तयारी करके परिष्छा केलिए जाएगा किसी पर निरवर मत रहिए ठीक है ना दोस्ती है ना इसके बाद मैं में अगले वीडियो बहुत जल्द लेकर कर आउंगा जो आपका रहेगा most important question वो बहुत ही महात्पूर्ण question होगा जो परिच्छा में आपको देगा बहुत अच्छी आपकी सहायता आपकी मदद ठीक है ना तो आप लोग ready रहिएगा जितने लोग हमारे अभी नए हैं वो जल्दी से जल्दी आप लोग comment section comment section में दीजिएगा और चैनल को subscribe कर लीजिएगा ठीक है मैं आपको बता दू कि magnet brains भारत का एक ऐसा platform है जो आप लोगों को 100% free education देता है 100% free education का मतलब होता है निसुल के सिक्छा जहां पर आपसे कोई भी रूपिया पैसा नहीं लिया जाता है आप किसी भी माध्यम से हों चाहे आप CVSC वोड़ इंग्लिस मीडियम से हो या CVSC वोड़ आप हिंदी माध्यम से हो आप कहीं से भी हों दिल्ली वोड़ से हो विहार वोड़ से हो UP वोड़ से MP वोड़ से राजिस्थान वोड़ से यहां पर आपके quality के साथ समझोता नहीं किया जाएगा उच्च गुडवत्ता के साथ योग सिक्षकों के द्वारा आपको यहां पर मार्ग दर्शन दिया जाएगा इसलिए आपने जितने भी मित्र हों उनको भी आप सूचित कर दीजिए कि मैगनेट ब्रेंस इंग्लिस मीडियम मैगनेट ब्रेंस हिंदी मीडियम आपको क्लास 6 से लेकर के क्लास 12 तक के संपूर्ण विसयों के चैप्टर वाइज आपको पूरे वीडियो यूटूब चैनल पर फिरी देता है तो आप लोग अच्छे से पढ़िएगा अपनी तयारी कर लीजिएगा इस गर्मी में आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से पूरी तयारी करके जाना है परिक्षा जब स्कूल में आप पहुँचो तो एक दम बिलकुल मजबूत होना चाहिए ध्यान रखोगे चलिए मैं बहुत जल्द आपके लिए वीडियो लेकर के दूसरा आऊंगा लेकर उससे पहले वेरी बात सुनते जाएए कि मैगनेट ब्रेंस के द्वारा क्लास 6 से लिकर के 12 तक के हिंदी मीडियम और इंगलेस मीडियम के नोट्स भी तैयार किये गए बोड नोट्स आपकी परिच्छा में आपकी बहुत मदद करेंगे नंबर लाने में तो आप लोग जल्दी से जल्दी नोट्स की भी जानकारी ले लो नोट्स की जानकारी आप कहां से लेंगे वो मैं आपको बताया दिता हूँ नोट्स के लिए आपको करना क्या होगा लिंक इन डिस्क्रिप्सिन बॉक्स में आप नीचे जाएंगे तो इनोट्स और इबुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको वहां से प्राप्त हो जाएगी ध्यान रखेंगे बहुत जल्द मिलेंगे अगले वीडियो के साथ जयत उसक्रतम जयत भारतम